तुनाया है बेटा, मैने केल पुराने केले है, जिन लोगों के दम पे तु उचलता है, वो आमरे पुराने चेले शेर खुद अपनी ताकत से राजा कैलाता है, जंगल में चुनाव नहीं होते है जंगल में शेर से और शेहर में मिया भाई से, दर के रहा है, शेर पसेल पाड़ देता है, मिया भाई चलते रस्ते में काड़ देता है डीजे शेहचाद बाबु जाश्या की गली में आके उसका पता नहीं पूछते, गुलाब के जुके हुए सर खुद बखुद रास्ता वाई याद रखा हमको कोई छेड़ता है तो हम उसको छोड़ते भी नहीं है हम गये तो खालियात नहीं जाएंगे ताज को भी ले जाएंगे लाल खिले को भी ले जाएंगे खुद मेनार को भी ले जाएंगे लेकिन खुदा की खसम छुकने तयार नहीं आपने हमारे आने का अंदाल देखा कुद ही तिर जाएगा नफर से किराने वाला है नहू मुझ में महपत के घराने वाला मेरे पुर्खों की अमानत है ये जन्न सा वतन मेरा चूता भी कराज नहीं जाने वाला लग्ता इस हवेली का नमक आपने किलो के हिसाब से खाया नमक तो और लोग भी खाते हैं लेकिन मेरी वफादारी का राज ये है कि मैंने इस हवेली की मिट्टी तक खाई ये हिंदुस्तान हमारा हुए हम जाने वाले नहीं है जो हमें पाकिस्तान भेश दे इन्शालला अल्ला उन्हें बोच्चल खबरस्तान भेशे वाला है दीजे शेंजाद चैंपूर असौदीन औवएसी अक्परदीन औवएसी वो शेयर है कि माबह्तेदाम वपहुचा दिया कि इनकी खियादत में हमको जमा होना है इनके हाथों को मजबूत करना है ताके ये सारे हंदुस्तान में इस्लाम के पर्चम को लहरा दे अपने हाथों को बुलंद करकर तीन मर्दबा नारा लगाऊंगा इस नारे का जवाब देना मुसल्मान बेसाखी के साहरी जिंदगी नहीं बजार सकता में साखिया तोड़ो मुसल्मानों तुम्हारे पास सिर्फ दो रास्ते हैं इस्ज़त की जिंदगी या इस्ज़त की मौत तुम्हारे पास गुर्बाने की सिवा कोई दूसा रास्ता नहीं है मुसल्मानों इससे पहले कि तुम्हारी जमीन पर कुप रचा जाए तुम्हारे पाओं में गुलामी की संजीरे पढ़ जाएं तुम्हारे इसलाम का मजा को लाए जाएं तुम्हारे खुरान को जलाए जाएं तुम्हारे नभी की नामुस पर मुस्तकिल हमले किया जाएं तुम्हें रास्ते का पत्थर समझा जाएं और ताखुत तुम्हें कीडा मकोडा समझ कर मसल दे इससे पहले तुम जाग जाओ, उठ जाओ, हिम्मत करो, जज़बे चगाओ, हाथ उठाओ, कदम बढ़ाओ, कदम बढ़ाओ, बुलालो दीजे शंचाद बाबू तुम नीचे खड़े होकर, अपने आप को कमतर समयने लगें हम तो यहाँ सरफ इस खयाल से लुक गए थे, कि नीचे से उपर बात करते हुए, तुम्हें सर उठा के बात करने का मौका मिलेगा अगर तुम्हें सर उठा कर बात करने का छौक नहीं है, तो हम चले आते ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा राजा कि कौन पलचता है और कौन पलचने का मौका देता है